सो गाइस, किसी इशू के कारण मुझे थोड़ा लीव करना पड़ा अपना लाइव, तो एक बार मैं फिर से लाइव आ गया हूँ, एक बार आप फिर से शेयर कर दीजिए, ठीक है, फिर स्टार्ट करते हैं। सॉरी फॉर योर टाइम। तो एक बार थम्स अप कर दीजिए अगर वॉइस क्लियर है, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्द आगे भागेंगे आज, ठीक है। तो आज अपनी भी स्पीड आप बनाए रखना। तो गाइस जैसे आप सभी को पता होगा कि आपके जो एडमिट कार्ड्स है वो आउट हो गए, आप सभी ने होप सो डाउनलोड कर लिए होंगे, ठीक है। वॉइस क्लियर है तो अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखते हैं आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कहते हैं which of the following is related to the biodiversity hotspot. आप सबको पहले पता होना चाहिए biodiversity हॉटस्पॉट है कितने, ठीक है। तो देखो आपके आज ना हमारे 120 के प्लस ऊपर क्वेश्चन आने वाले हैं, तो ध्यान से सुनना, हर एक क्वेश्चन का ध्यान से आंसर समझना, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी दी जाएगी हर एक क्वेश्चन में। कहता है कि ऐसी कौन सी स्टेटमेंट है जो biodiversity हॉटस्पॉट के रिलेटेड है, ठीक है। आंसर आने बैठ के सर बोथ आर करेक्ट, तो ठीक है, ये क्वेश्चन इजी था। अब एक और क्वेश्चन इसी के रिलेटेड आएगा, दैट पूरे वर्ल्ड में जल्दी से बताओ biodiversity हॉटस्पॉट कितने, पूरे वर्ल्ड में biodiversity हॉटस्पॉट कितने, जल्दी वो बताओ आप कमेंट सेक्शन में, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है, बड़ी बार पूछा जाता है कि पूरे वर्ल्ड में कितने आपके biodiversity हॉटस्पॉट है। ए बी नेक्टर जी ने लिखा है 36, देखो एजी जुबेर जी लिख रहे हैं 4, 4 इज इन इंडिया, मैंने वर्ल्ड की बात की है, तो पूरे वर्ल्ड की बात करें डैट इज योर 36। लेकिन अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया के प्रोस्पेक्ट से बात करें तो 4 है, ठीक है। इंडिया में 4 है। इंडिया में 4 कौन कौन से उनके नाम आपको पता होना चाहिए, that is Himalaya, Indo Burma, Western Ghat and Sundaland. ये चारों आप नाम याद रखना, ठीक है। टोटल वर्ल्ड में 36 है। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2, ये इजी है, ठीक है। तो who among the following defined as a term biodiversity hotspot, biodiversity hotspot term किन्होंने दिया था? आपको बता दूं ये जो आपका टॉपिक है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट जाने वाला है, इन्वायरमेंटल ecology and biodiversity. ये टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट जाने वाला है? क्योंकि जो आने वाला समय है इसी टॉपिक पे हम निर्भर हैं। आप चाहे केएस का एग्जाम दे लो या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे लो, उधर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला है।
ठीक है, आपको पता है कि अब environment की जरूरत हमें पड़ रही है। पहले इंसान बेफिक्र था, सब कुछ कर रहा था, लेकिन अब हमारे सामने इन्वायरमेंटल टर्म सामने आ रही है। तो सर सेकंड का आंसर क्या होगा? That, uh, Norman Myers. अब आपको पता होना चाहिए biodiversity हॉटस्पॉट जो उन्होंने टर्म दिया कौन से ईयर में दिया, that is in 1988। ठीक है, 1988 में उन्होंने दिया था। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं। Which of the following is the criteria to qualify as a hotspot. अगर आप किसी, अ, आप रीजन को हॉटस्पॉट बताना चाहते हो, आप बोलना चाहते हो कि हाँ ये रीजन हॉटस्पॉट है, तो उसको कौन सा क्राइटेरिया क्वालिफाई करना पड़ेगा। आप सभी को मैंने दो क्राइटेरिया सिखाए हुए हैं, ठीक है, अगर किसी ने मेरे ये लेक्चर्स देखे हुए हैं तो मैंने आपको बताया था दो क्राइटेरिया, आप देख सकते हो A option and the B option is the right one. उन्होंने बोला नॉट, ठीक है, उन्होंने नॉट बोला है, तो थर्ड का सी आंसर रहेगा it must be the part of under developed. ठीक है, अंडर डेवलप्ड होना जरूरी नहीं है, डेवलप्ड कंट्रीज में भी आपको हॉटस्पॉट मिलेंगे। ठीक है, तो इसका सी आंसर सही रहेगा क्योंकि नॉट बोला था। बात करते हैं question number four, four, what type of food chain is it. तो को, कौन सी तरह की ये फूड चेन है। तो गाइस साथ में लाइक भी करते रहो सेशन को, तो आगे फिर बढ़ते हैं साथ साथ। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में बोलता है ये कौन सी तरह की फूड चेन है। पहले dead animals, blow fly maggot, maggots, frog की स्नेक। ठीक है, अब ए ऑप्शन आपको दिया है detrital food chain, second decomposer food chain, predator food chain की ग्रेजिंग फूड चेन। आप सभी को पता होगा कि हमने दो तरह की फूड चेन आपके सामने पढ़ी थी। सर कौन कौन सी थी जल्दी से बताइए। दो फूड चेन, एक थी हमारी grazing food chain and the another one is your detritus. Detritus is from dead animals, ठीक है, डिकेइंग एनिमल्स, तो detritus is the right one. ठीक है, इसका आंसर क्या रहेगा? ए ऑप्शन। ठीक है, A option is the right one. आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। The most important, the pyramid of energy is always upright. जो आपका पिरामिड ऑफ एनर्जी है ऑलवेज अपराइट है, क्यों, किस कारण, वो बताइए जल्दी। हमने तीन पिरामिड पढ़े हैं, pyramid of number, pyramid of mass and the pyramid of energy. अब एनर्जी के बा-, मामले में हमने पढ़ा सर वो हमेशा अपराइट होता है, क्या उसका कारण है, क्या उसका रीजन है, वो आप बताइए। अपराइट कैसा होता है पहले आपको ये पता होना चाहिए। This is your upright, अगर इसको उल्टा करते that will be your inverted. ठीक है, तो फिफ्थ का आंसर आपका रहेगा that the energy conversion efficiency of herbivorous is better than carnivorous. ठीक है, जो एनर्जी कन्वर्जन एफिशिएंसी है वो हर्बीवोरस में ज्यादा होती है as compare to the carnivorous. आप सभी को याद होगा हमने पढ़ा था that 10% लॉ ऑफ एनर्जी, उसमें क्या था, जो आपके नीचे वाले ट्रॉपिक लेवल्स होते हैं आगे वाले ट्रॉपिक लेवल में 10% ही एनर्जी ट्रांसफर होती है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। The natural place of a organism और कम्युनिटी इज नोन एज। वो नेचुरल प्लेस ऑर्गेनिज्म की या कम्युनिटी की, उसे हम क्या बोलते हैं?
जल्दी से बताइए। तो पहले आपको इन सभी के बारे में पता होना चाहिए, निश के बारे में पता होना चाहिए, बायोम के बारे में पता होना चाहिए, हैबिटेट के बारे में पता होना चाहिए। नो डाउट इसमें आपका आंसर हैबिटेट है, ठीक है, आप सभी को इसके बारे में पता होगा, लेकिन निश के बारे में भी पता होना चाहिए। ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है, आजकल एग्जाम ने पूछ रहे हैं और JKSSB इस तरफ भी जा रही है। तो आपको बता दूं, niche is related to your role of organism, जो ऑर्गेनिज्म का रोल है environment में, that is known as niche. Seventh question, in an ecosystem the energy flow is always a, always a, ठीक है, आ, ये ए ऑप्शन है, सॉरी ए ऑप्शन ये है, बी है, सी ये है, डी ये है। तो Ecosystem में एनर्जी फ्लो कैसी रहती है? बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। तो सबसे पहले आंसर आया सर कास्टिक का, डेट यूनिडायरेक्शनल। तो जो आपका, अ, एनर्जी का फ्लो होता है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, मतलब एक ही डायरेक्शन में जाता है, आपका रिवर्स डायरेक्शन में नहीं आता, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा सर? सेवेंथ का answer that will be A option. Eighth question, important one, succession का प्रोसेस आप सभी ने पढ़ा होगा, ठीक है। आपको पता है एक प्रजाति के बदले दूसरी प्रजाति, तो जब एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति बनती है तो उसका प्रॉपर्ली प्रोसेस कौन सा होता है वो बताइए आप जल्दी से। ये आपका एट्थ क्वेश्चन है। एट्थ का आंसर सी आ रहा है, ए आ रहा है, डी आ रहा है। देखो मैंने जूम पूरा किया हुआ, और कितना जूम चाहिए आपको? आप वो कर सकते हो, क्या नाम है, ऊपर से अपनी, अ, क्वालिटी इंक्रीज कर सकते हो, ठीक है। तो बात करें अगर क्वेश्चन नंबर एट्थ की, तो एट्थ का आंसर सही रहेगा डी ऑप्शन, ठीक है। ध्यान से देखना, पहले न्यूटेशन मतलब वो प्रजाति जो पहले की थी वो खत्म हो जाएगी, देन इन्वेजन, देन उसके ऊपर जब वो इन्वेड कर लेगी न्यू प्रजाति, उसके बाद क्या होगा sir, completion quotient, reaction, then stabilization, उधर स्टेबलाइजेशन करेगी। आगे बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। The process in which successful establishment of species in a new area take place is called. वो प्रोसेस जिसमें सक्सेसफुल एस्टेब्लिशमेंट होती है स्पीशीज की न्यू एरिया में, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, जल्दी से बताइए, ठीक है। आंसर डी आ रहा है, डी आ रहा है, एस एस सी आ रहा है, बिल्कुल सही, इसका आंसर एस एस सी है, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट जाने वाला है। आपका एक टॉपिक है जेकेपीएसआई के एग्जाम में, आपका ये प्रॉपरली टॉपिक है, तो 14 में से एक सेक्शन तो यही है, ठीक है। तो उसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसके ऊपर आपको एट टू नाइन MCQ आने की चांसेस है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट बन चुका है इस टाइम पे। डैश आप प्राइमरी कंज्यूमर्स, नीचे देखिए ऑप्शन में से प्राइमरी कंज्यूमर्स बताने हैं। हम पढ़ तो लेते हैं सर कि हाँ हमारा फूड चेन होता कैसे है, सर हम इसमें अपनी जो डिफरेंट डिफरेंट ट्रॉपिकल लेवल्स होते हैं वो पढ़ लेते हैं। हमें सर पता है प्राइमरी कंज्यूमर होता है, फिर सेकेंडरी होता है, फिर टर्शरी होता है, फिर फाइनल कंज्यूमर होता है। अब प्राइमरी कंज्यूमर में हम किन्हें डालेंगे सर? प्राइमरी कंज्यूमर में हम डालेंगे हर्बीवोरस। किसे डालेंगे सर? हर्बीवोरस। आगे बात करते हैं question number 11, what are the two types of primary productivity? Primary productivity के दो टाइप्स आपने बताने हैं, जल्दी से बताओ, ठीक है। प्रोडक्टिविटी के दो टाइप्स, Gross and net, sir नाम लो मेरा, हाँ आपका ले लिया। पंकज सिंह जी ने सबसे पहले नाम, सॉरी आंसर दिया है, तो आपका gross and net is the right one, net and gross primary productivity is the right one, ठीक है। तो आप सभी को पहले पता होना चाहिए, ये पहले आप बताइए कि नेट प्रोडक्टिविटी निकाली कैसे जाती है, ये जल्दी से बताइए। अब ये आपके सामने क्वेश्चन खड़ा होता है कि नेट प्रोडक्टिविटी कैसे निकाली जाती है। ग्रॉस तो आप सभी को पता है टोटल होगी एक तरह से। अगर ग्रॉस की मदद से मैंने नेट निकालना है तो क्या करूंगा मैं? सरकास्टिक जी ने सबसे पहले लिखा है डेट माइनस रेस्पिरेशन, बिल्कुल सही। आप ग्रॉस में से रेस्पिरेशन को माइनस कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। Twelfth question, what is the rate of production of new organic matter by heterotrophic organisms called? ठीक है, जो new organic matter, rate of production of new organic matter होता है बाय हेटरोट्रॉपिक, उसे हम क्या बोलेंगे? ठीक है, हेटरोट्रॉपिक की बात हो रही है, मेन चीज इधर ध्यान रखो, ऑटोट्रॉपिक की बात नहीं हो रही। जब आपका हेटरोट्रॉपिक की बात होती है तो हमारा आंसर हो जाता है that the C one secondary production, बिल्कुल सही। आगे बात करते हैं question number thirteen, approximate how much the solar energy that falls on the leaves of a plant is converted to a chemical energy by the photosynthesis. 10% law of energy आप सभी को याद होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर आपको एक MCQ मिल सकता है, जल्दी से बताइए। ठीक है, तो 10% लॉ ऑफ एनर्जी तो मैंने वर्ड यूज कर दिया, लेकिन मैंने क्या बोला, सोलर एनर्जी। ठीक है, आप सभी को पता है सोलर एनर्जी से पहले पत्तों पे पड़ेगी रोशनी, जी सर। अब वो जो हमारे, जो प्रोड्यूसर्स हैं, जो हमारे ग्रीन प्लांट्स हैं, वो कितनी एनर्जी लेते हैं? सर वो एनर्जी लेते हैं अराउंड वन परसेंट, लेकिन वन परसेंट से कम नहीं होती, वन से थोड़ी ऊपर ही चल जाती है, तो इसको हम अप्रोप्रिएट आंसर इसका रहेगा टू टू टेन परसेंट। ठीक है, अप्रोप्रिएट टू टू टेन परसेंट। अगर मोस्ट अप्रोप्रिएट होता ना वन परसेंट होता मोस्ट अप्रोप्रिएट, लेकिन इधर वो ऑप्शन नहीं है। आगे बात करते हैं question number fourteen, which of this is a suitable example of ex situ conservation. ठीक है, दो तरह की कंजर्वेशन आपको पता है, इन सिटू और एक्स सिटू, आप सभी को पता होगा दो तरह की conservation, that ex situ and in situ. Ex situ is for outside biodiversity, in situ is inside. तो इसमें से एक्स सिटू कौन सी है? तो फोर्टींथ का आंसर क्या रहेगा सर? बिल्कुल सही, सभी ने सही आंसर दिया है, तो that is your seed bank. आगे बात करते हैं fifteen, dash is the hotspot of biodiversity in India. India में ऐसा कौन सा हॉटस्पॉट है, जल्दी से बताइए। मैंने आपको चार हॉटस्पॉट बता चुका हूं, ठीक है। टोटल हॉटस्पॉट कितने सर? थर्टी सिक्स, जिसमें से चार इंडिया में है। कौन कौन से? Himalaya, Indo Burma, Western Ghat and Sundaland, ये चार है। तो इसमें से आपको देखो सुंदरबन नहीं है, ठीक है ना, तो आपका फिफ्टींथ का आंसर क्या रहेगा सर? वेस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स को भी हम इसमें कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं sixteenth, What is the correct full form of IUCN? IUCN की फुल फॉर्म, ये एक संस्था है, ठीक है, तो ये जो संस्था है तो इसकी फुल फॉर्म क्या है, मतलब नेचर को कंजर्व करने के लिए बनी है ये iucn की फुल फॉर्म। तो 16 का आंसर सी आ रहा है, बी आ रहा है, हाँ बी सही रहेगा, that it is the International Union for Conservation of Nature, याद रखना iucn, ठीक है। आगे बढ़े फिर जी सर, तो सेवनटीन्थ क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, तो इसका आंसर ध्यान से देना, क्या हो सकता है इसका answer. Which of the following is a true regarding iucn? ठीक है, iucn के रिगार्डिंग आपने सही इंफॉर्मेशन देनी है, क्या सही है इसमें। पहला बोलता है World Conservation Congress is the iucn principal governing body, और दूसरा बोलता है iucn current president is Zhang Jingchang. Answer आ रहा है 17 का ए। तो मैं बता दूं वर्ल्ड कंजर्वेशन कांग्रेस जो है वो इसकी गवर्निंग बॉडी नहीं है, वो इसकी गवर्निंग बॉडी नहीं है। 17 का पंकज सिंह जी ने डी आंसर दिया, बिल्कुल सही। और iucn के करंट प्रेसिडेंट जैंग जिंगचैंग नहीं है, ये प्रीवियस थे, ठीक है, तो ये इनके प्रीवियस थे, तो अब आपके रिसेंट कौन है? 2021 में यूज, अ, बदले हैं। एक लेडी है, मैं बता दूं, she is the first women from Arab, Arab से फर्स्ट लेडी है, तो उनका नाम बताइए जल्दी। थोड़ा सा डिफिकल्ट वन पूछ लिया सर ने आज, क्या हो गया जल्दी। हाँ बिल्कुल सही, सैरिश चौधरी जी ने लिखा है रजन अम, अ, मुबारक, ठीक है, she is the first women from Arab, ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा, neither one and two is the correct, ठीक है, ना ही पहला सही है ना ही सेकंड सही है। आगे बात करते हैं, what is the Kashmiri red stag are also known as? Kashmiri red stag का दूसरा नाम जल्दी से बताइए, पता होना चाहिए सभी को। डेट 18 का आंसर हंगुल सही रहेगा, C option is the right one. आगे बात करते हैं 19, Montreal protocol was addressing which of the following environmental issue? Montreal protocol किसके रिलेटेड है? तो वो हमारा किसके रिलेटेड है? 19 का सी आंसर आ रहा है, ओजोन डिप्लीशन, बिल्कुल सही। Twentieth, which of the following can be listed as a co benefit of the Montreal protocol? तो कौन सा इसमें से को बेनिफिट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का? अभी हमने पढ़ा डेट मॉन्ट्रियल आपका जो प्रोटोकॉल है it is related to ozone depletion, ठीक है। अब उसका बेनिफिट क्या मिलेगा मो-, अ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का, ठीक है, तो कौन सा सही होना चाहिए?
तो मैक्सिमम आंसर बी आ रहे तो हम जनता के साथ जाते हैं, that it is the B answer is the right one, reduction in the CO2 emission. 21 ये अभी तक मैंने पूछ लिया है तो इसका आंसर मेरे हिसाब से बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी को पता चल गया होगा, ऊपर हमने डिस्कस कर लिया है। क्या इसका आंसर है सर? एनपीपी कैसे निकालते हैं, नेट प्रोडक्टिविटी रेट कैसे निकालते हैं, जल्दी से बताइए। तो रेस्पिरेशन को आप माइनस करते हैं तो डैट द 21 का D option is the right one, ठीक है। 22 की बात करते हैं, 22 क्या कह रहा है? If fish in a river begin to die, important question, trick, tricky नहीं कहेंगे, थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन। अगर फिश डाई होने बैठ जाए, उनकी पॉपुलेशन कम होने बैठ जाए, what may happen to a river ecosystem, तो रिवर Ecosystem को क्या इफेक्ट करेगा वो, कैसे इफेक्ट करेगा वो? तो 22 का आंसर ए आया अभी, D A D, A D A D में फंस गए हैं बच्चे, तो जल्दी से बताइए। तो डी ऑप्शन थोड़ा अच्छी तरह पढ़ लो। तो देखो 22 का आंसर ए ऑप्शन सही रहेगा। आप सभी को पता है एक भी प्रजाति अगर इफेक्ट होती है Ecosystem में, ठीक है, तो वो बाकियों को भी इफेक्ट करेगी, जो उसको खाने वाला होगा वो भी इफेक्ट होगा, उसके आगे जो होगा वो भी इफेक्ट होगा। तो ऑल ऑर्गेनिज्म सभी के सभी इफेक्ट होंगे in some way. 23, in the food web which is a correct flow of energy, कौन सी करेक्ट फ्लो ऑफ एनर्जी है इसमें से? बोलते हैं देखो ये फूड एनर्जी बना है, ये आपका फूड एनर्जी बनी है, तो कहते हैं डीसीए, पहले डी, डी आपका देखिए कहां है, इधर सी, देखो इनके बीच में तो कोई एरो ही नहीं है, तो एनर्जी तो फ्लो नहीं होगी, ए ऑप्शन गलत। फिर बोलता है एसीडी, ए सी डी, इधर भी कोई एरो नहीं है, तो ये भी ऑप्शन गलत। फिर बोलता है बी ए एफ, ठीक है, 23 का आंसर अभी तक डी आया, चलो देख लेते हैं। B A F, B A F बिल्कुल सही, इधर से इधर तक एनर्जी जा रही है, नहीं सर पहले बीच में सी भी तो है, तो ये भी गलत। तो इसका क्या सही आंसर रहेगा? That A C F is the right one, A C F is the right one. आप देख सकते हो इधर आपका ए आ गया, सी आ गया, एफ आ गया, ठीक है, तो this is the right one, D is the right one. आगे बात करते हैं अ सिंपल डायग्राम, सिंपल की बात हो रही है, ठीक है सर, कॉम्प्लेक्स लिखा हो तो हम आंख बंद करके फूड वेब करके आएंगे। सर इधर बात हो रही है simple diagram with arrows, a single pathway of energy from grass, rabbit to fox is a, वो आपका क्या है? मैंने आपको बोला अगर कॉम्प्लेक्स वर्ड लिखा होगा तो फूड वेब है, लेकिन इधर सिंपल वर्ड उन्होंने लिख दिया है, कॉम्प्लेक्स का उल्टा लिख दिया है, तो ट्वेंटी फोर्थ का आंसर करेगा सर फूड चेन, ठीक है। 25, अब फूड चेन स्टार्ट्स विद, जो आपका फूड चेन है स्टार्ट कहां से होता है? देखो गाइस अभी तक सिर्फ और सिर्फ 58 लाइक्स हुए, कुछ अच्छा नहीं लगता, दिल से बुरा लगता है, मैं सही बोलूं तो, तो लाइक भी करते रहा करो।
तो जल्दी से बताइए, अब फूड चेन स्टार्ट्स विद, जो एक फूड चेन है वो कहां से स्टार्ट होता है? तो वो एक सर प्रोड्यूसर से स्टार्ट होता है। ठीक है, आगे बात करते हैं। 26, decay is the breaking down of decomposition of, ठीक है, डिकेइंग, डिकेइंग क्या है, किसका डिकम्पोजिशन है? वेस्ट मैटर का, बर्ड्स का, एनिमल्स का, फिश का। It is a decomposition of waste matter. ठीक है, A option is the right one. 27, important one, थोड़ा सा tricky one. Competition for light, nutrient, space is most serve between. कहां पे रोशनी, न्यूट्रिएंट्स और स्पेस की जो कंपटीशन होगा वो सबसे ज्यादा होगा, कहां पे? जल्दी से बताइए। 27 का आंसर बी आ रहा है। हाँ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पे मेरे चैनल पे पड़े हुए, आप वो देख सकते हो। चलो कोशिश करूंगा और प्रोवाइड कर दूं। तो 27 का क्या रहेगा sir? B option is the right one. Closely related organism growing in the same niche, जो सेम निश में ग्रो कर रहे हैं वो कहेगा मैं लूंगा, मैं लूंगा, और वो कहेगा मैं लूंगा, मैं लूंगा। ये लड़ाई तो हम सब में भी है, ठीक है, हम सब भी अपने रिसोर्सेज लेने में बैठे रहते हैं कि हाँ इसका यूटिलाइजेशन मैं करूंगा। तो इंसान इंसान का दुश्मन बन चुका है, हम यही कह सकते हैं। तो आगे बात करते हैं, what is true of the ecosystem. Ecosystem, हाँ हाँ आंसर्स मिल जाएंगे आपको पीडीएफ में। एक्चुअली मैंने कल की पीडीएफ भी प्रोवाइड करनी है, मैं भूल चुका था, तो रात को मिल जाएगी इस लेक्चर के बाद, कल वाली लेक्चर की, ठीक है। तो जल्दी से बताइए ecosystem के बारे में कौन सी सही इंफॉर्मेशन है। 28 का आंसर, तो 28 E F G H option आ गया था, सॉरी, ठीक है। तो बताइए ई है, ई एफ है कि जी है कि एच है? तो जी आंसर आ रहा है, तो सही है। मैं बता दूं that producers are more than primary consumer. जो ecosystem है ना उसमें प्रोड्यूसर्स ज्यादा होने चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं बात करूं घास, घास के साथ डियर, अगर डियर फॉर एग्जांपल ज्यादा होंगे तो घास उन्हें कम पड़ जाएगी, तो ऑब्वियसली बात है डियर्स इफेक्ट हो जाएंगे, डियर्स उनसे इफेक्ट हो जाएंगे। तो डियर सर उससे अगर इफेक्ट हो गए तो घास खत्म हो जाएगी, तो वो पॉसिबल नहीं है। तो प्रोड्यूसर्स ऑब्वियसली बात है ज्यादा होनी चाहिए as compare to the primary consumers. 29 acid rain, यार सिंपल, एसिड रेन के बारे में बताओ कौन सी उसमें कंसंट्रेशन पाई जाती है, एसिड रेन क्यों होती है? आपको पता होगा द एनवायरमेंटल इश्यूज है आपका एक टॉपिक, आपका एक टॉपिक उधर कौन सा है सर? इन्वायरमेंटल इश्यूज। तो इन्वायरमेंटल इश्यूज के रिलेटेड ये आ गया। तो 29 में आपका आंसर आता है डैट सर हमारी दो तरह की गैसेज होती है, that is sulphuric acid and the nitric acid. तो D one is the right one, ठीक है। 29 का आंसर करेगा डी वन। थर्टीएथ, सिंपल है, प्लांट्स जो डायरेक्ट सनलाइट के अंदर ग्रो करते हैं उन्हें क्या बोलते हैं सर? उसे हम बोलते हैं हाइलोफाइट्स। 31 की बात करते हैं, जो शेड के अंदर ग्रो करते हैं, सनलाइट के अंदर हेलोफाइट्स, अगर शेड के अंदर लिखा होगा तो जल्दी से बताओ। सैरिश चौधरी जी ने लिखा है बी, बिल्कुल सही, डेट सायोफाइट्स। ठीक है, ये याद रखना, सनलाइट के अंदर हाइलोफाइट्स। देखो इस तरह का क्वेश्चन ना, नो डाउट कि इस तरह का क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको उधर पूछा जाएगा which of the following statement is correct, या मैच द फॉलोइंग में आ सकता है ये, तो वो चीज आपने सीखनी है। ठीक है, आगे बात करते हैं। 32, which of the following requires maximum energy, किसको सबसे ज्यादा एनर्जी चाहिए? किसको सबसे ज्यादा एनर्जी चाहिए? ट्रॉपिक लेवल आपने पढ़ा है, 10% ऑफ एनर्जी आपने पढ़ा है, उसी को मद्देनजर रखते हुए इसका आंसर दीजिए। सर सबसे ज्यादा एनर्जी, सबसे ज्यादा ताकत अगर प्राइमरी के पास होगी तभी वो आगे पहुंचा पाएगा, ठीक है ना। अगर प्राइमरी कमजोर, कमजोर होगा तो आगे कैसे पहुंच जाएगी? आगे उल्टा 10% आती है, 90% तो उड़ जाती है। 33, अब बोलते हैं इसमें से बताओ which of the following are the examples of ecotone regions. ठीक है, इकोटोन आपको पहले पता होना चाहिए सर इकोटोन है क्या, यूपीएससी लेवल का ये क्वेश्चन आया अभी। ठीक है, तो बोलता है इसमें से सर इकोटोन है क्या। इकोटोन क्या होता है आपको पता होगा, ये एक आपका, अ, इकोसिस्टम आ गया, एक दूसरा इकोसिस्टम आ गया। जब दो इकोसिस्टम के बीच में जो कॉमन जगह होती है उसको हम बोलते हैं ecotone. For example this is your forest and this is your grassland, इसके बीच वाला एरिया को हम क्या बोलते हैं सर? इकोटोन, ट्रांजिशनल एरिया, बिल्कुल सही। ठीक है, तो बोलता है the border between and forest and grassland, बिल्कुल सही सर, 33 का जो है ये सही है। Area between a soft bottom and hard bottom marine substrate, ये भी सही है, दो इकोसिस्टम के बीच में ही है। The bank of a stream running through a meadow, ये भी सही है। The estuary lying between river and sea, तो ये भी सही है। ठीक है, तो ये ती-, चारों के चारों इंफॉर्मेशन आपकी इकोटोन की ही है, तो all are the right one. 34, which of the following is true about ecotone. ठीक है, ये फिर से इकोटोन ही आ गया, ऊपर भी इकोटोन था, इधर भी इकोटोन आ गया। तो 34 का बताइए जल्दी से इकोटोन के बारे में क्या सही है। तो थर्टी फोर्थ का आंसर जो आता है that the first and the second one is the right one. जो आपका थर्ड है ना वो सही नहीं है, कहता है एज इफेक्ट। ठीक है, क्या कहता है? Edge effect. एज इफेक्ट आपको पता नहीं है that it is the increase biodiversity in ecosystem. Edge effect क्या होता है? Biodiversity का इंक्रीज होना, वो एक टेंडेंसी है। ठीक है, तो वो कहता है एज इफेक्ट उधर होगा जहां पे इको जो टोन है is much larger than adjacent one. एक बड़ा होना चाहिए, दूसरा छोटा होना चाहिए, ये ऐसी बात कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं।
इकोटोन दोनों तरफ चल सकता है। तो first and the second one is the right one, third one is the wrong one. 35, diversity of all living things depends upon, सभी लिविंग थिंग्स का डाइवर्सिटी किस पे डिपेंड करता है? ज्योग्राफी, सॉइल, प्रेजेंस की तीनों सर, तीनों sir, all of the of the right one. आगे बात करते हैं 36 क्वेश्चन की। Terrestrial biodiversity is usually greater than near the, जो आपकी टेरेस्ट्रियल biodiversity है वो किसके पास ग्रेटर होगी, सब किसके पास ज्यादा होगी, कहां पे ज्यादा होगी? सर ऑब्वियस सी बात है इक्वेटर। तो 36 का आंसर क्या रहेगा सर? सी वन। बड़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया, मैं आपको बता दूं। 37, consider the following statement about Ramsar wetland convention, important one. सबसे पहले आप मुझे बताइए टोटल वेटलैंड्स कितनी है इंडिया में, टोटल रामसर साइट्स कितनी है वो बताइए पहले मुझे 37 का आंसर, ठीक है। रामसर साइट बताइए पहले, फिर आगे हम इस क्वेश्चन की आगे बढ़ते हैं। आकाश शर्मा जी ने सबसे पहले लिखा 49, बिल्कुल सही, रिसेंट डाटा पता होना चाहिए, रिसेंट डाटा 49 है, ठीक है। तो 49 में से जे एंड के में कितनी है ये भी बताइए। अब लद्दाख को निग्लेक्ट करके, मतलब कि उसको लेफ्ट ओवर करके जे एंड के क्या आपने बताना है। Sir your voice is awesome, यार आप सब तारीफ करते हो लेकिन मेरे घर वाले बोलते थे फटा हुआ ढोल है। जल्दी से बताइए सर। सेंटर चेंज हो सकते हैं? नहीं, सेंटर एक्चुअल एक ही, अब जब आपके एडमिट कार्ड्स आउट हो जाते हैं तो वो अथॉरिटी के हाथ में होते हैं, सेंटर चेंज नहीं हो पाते। तो चार हैं, ठीक है, आपको पता होना चाहिए जे एंड के में चार है, वुलर, हॉकलर, सेरिन, सुरिनसर, मानसर लेक एंड द तसोमोरीरी, ये चार हैं, ठीक है, ये चीज आपने याद रखना है। तो आगे बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो 49 वेटलैंड्स है हमें, आप सभी को पता है, तो क्या इसका सही आंसर रहेगा? कहता है वेटलैंड डे, आप सभी को पता होना चाहिए रामसर डे आपका 2 फेब को मनाया जाता है, ठीक है, क्योंकि 1971 में इसमें एक मीटिंग हुई थी, फर्स्ट मीटिंग इसकी इधर हुई थी, तो फर्स्ट तो ठीक है। दूसरा, दूसरा बोलता है Montreux record is register of wetland sites on the Ramsar site which are facing और may face challenge due to human interface, तो ये गलत है। और जो थर्ड है वो भी सही है, that it is a latest convention, मतलब, अ, अभी आप कह सकते हो जो, जो आपके रिसेंट है, ठीक है, जो आपके रिसेंट है तो उसमें आपके आ जाता है एक हैदरपुर आ जाता है, आपका खजेर दरिया आ जाता है, ठीक है, ये वेटलैंड्स है, बखेरा इन यूपी, ये आपकी तीन वेटलैंड्स आते हैं रिसेंट, ठीक है। हेरिटेज साइट 14 है, सॉरी, ठीक है, 49 है, सॉरी, अच्छा हेरिटेज साइट आप बोल रहे हैं, ठीक है, सॉरी। तो, अ, 37 का आंसर क्या आएगा? सी ऑप्शन, ठीक है, 37 का आंसर क्या आएगा सर?
दो मिनट दो मिनट मुझे और इसे देखने दीजिए। हाँ थर्टी सेवन का answer all of the above आएगा। सेकंड ऑप्शन भी सही है, फर्स्ट भी सही है, सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है, ठीक है, तो इसका ऑल आएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। लगता है गर्मी का असर हो गया मुझे। Dash is defined as a ecological state of a species being unique to a specific geographical region. Sahil Sharma लिख रहे हैं वेटलैंड तीन है जेके। देखो मैंने रिसेंटली ना अभी ऑफिशियल साइट खोली थी, ठीक है, आपकी जो वेटलैंड्स के आप सिंपली सर्च कर लेना, उधर आपको मिल जाएंगे, आपको उधर मिल जाएगा। उधर मैंने देखा रिसेंटली, अभी देखा था मैंने, लेक्चर बनाने से पहले देखा था, क्योंकि डाटा चेंज होते रहता है तो आपके लिए करना पड़ता है। तो थर्टी एट का आंसर बताओ। तो थर्टी एट का आंसर आपका आएगा endemic. Likewise I am endemic to J and K, मैं आपको जे एंड के में ही मिलूंगा, ठीक है। तो thirty nine, how many bio geographic zones does India have? कितनी बायोजियोग्राफिकल जोन्स है इंडिया में? मैंने आपको रिम्स के बारे में पढ़ाया है, बायोम के बारे में पढ़ाया है, बायोजियोग्राफिकल जोन्स के बारे में पढ़ाया है, बायोजियोग्राफिकल प्रोविंसेस के बारे में पढ़ाया है। तो आपको पहले पता होना चाहिए रिम्स कितनी है। सर दो रिम्स है। सर बायोम्स कितनी है? पांच। अगर मैं बायोजियोग्राफिकल जोन्स बात करूं तो that will be answer is the ten, ठीक है। आगे बात करें, which of the following forest is known as the lungs of the planet earth? Planet earth की लंग्स किसे बोला जाता है? The answer simple one, that the Amazon rain forest, ठीक है। तो C one is the right one. Forty one question, which of the following is a biodiversity hotspot in India? India का biodiversity हॉटस्पॉट बताना है इसमें से। हमने पढ़ा हॉटस्पॉट थर्टी सिक्स है, इंडिया में चार है, Himalaya, Indo Burma, Western Ghat, Sundaland. तो इसमें से मेरे को सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन दिख रहा है सही, that the A one is the right one, ठीक है। Forty two, green house effect is warming due to. Green house gas effect जो है वार्म क्यों होता है, किसके कारण? फोर्टी टू का सही आंसर सिंपल है, सीओ टू सर। तो increase in the temperature due to the increase in CO two. Forty three, if there is shortage of deer, ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन, अगर डियर कम हो जाएंगे तो टाइगर पे उसका क्या असर पड़ेगा, शेर क्या खाएगा, इसका ये है प्रश्न। तो प्रश्न कहता है शेर क्या करेगा? देखो शेर तो क्या करेगा, वो दूसरा जानवर ढूंढ लेगा, वो डियर भी थोड़ी निर्भर है, आप सभी को पता है वो कितने, उसे कोई शिकार मिल गया, इंसान तक मिल गया, उसे भी निकल जाएगा। तो क्या हो जाएगा, हंट फॉर अदर एनिमल, ठीक है, is the right one. No doubt थोड़ा बहुत इफेक्ट होगा, तो 44, in a food relationship where the tiger eats the deer, tiger किसे खाता है? डियर को। जी सर, डियर को खाएगा। The deer eats plant, which of the following condition is true? ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन देता हूं। कहता है ग्रास है, ग्रास को खाता है डियर, डियर को खाता है सर टाइगर। अब एक वर्ड आपको पता होना चाहिए, what is predator, what is prey. Predator कौन है सर? आप सभी को पता होगा प्रेडेटर कौन होता है sir, that kills and eat other animals, जो एक तरह से किल भी करता है और बाद में खा भी जाता है उस एनिमल को, ठीक है, that known as predator. अगर हम प्रे की बात करें, प्रे वो है जो एनिमल खाया जाता है, जिसका शिकार होता है। तो इसमें मुझे एक ही इंफॉर्मेशन सही दिख रही है, that the deer is the prey, जो डियर है वो एक शिकार है शेर का, तो इसलिए D is the right one. 45, which of the following condition is true about food chain? Food chain के बारे में आपने सही इंफॉर्मेशन देनी है। फूड चेन के बारे में एक आपने सही इंफॉर्मेशन कौन सी दी गई है, ठीक है। तो 45 का अगर मैं सही आंसर बोलूं sir, it provides food for succeeding animals, ठीक है। आगे बात करें फिर, हु डेवलप इकोलॉजिकल पिरामिड्स? आपने तीन पिरामिड्स पढ़े हैं, नंबर, मास एंड एनर्जी। तो वो जो तीनों के तीनों पिरामिड्स हैं उसे डेवलप करने वाले कौन महान हस्ती थे, जल्दी से बताइए। तो सबसे पहले बे, अ, हेलिना बेगम जी द्वारा आया है एल्टन, ठीक है, तो Elton is the right one, Charles Elton. आगे बात करते हैं 47, which pyramid is always upright? तीन पिरामिड मैंने आपको बता दिए, मास, नंबर, एनर्जी, उसमें से कौन सा ऐसा है जो हमेशा अपराइट होता है? हमारा नाम नहीं लेते सर, इमरान अशरफ जी। तो जल्दी से बताइए ऐसा कौन सा पिरामिड है जो हमेशा अपराइट रहता है? तो pyramid of energy is the right one, ठीक है, एनर्जी जो है वो हमेशा अपराइट रहता है। Next one 48, in energy pyramid which way does energy transfer occur? Energy किस हिसाब से जाती है? From both top to bottom, bottom to top, middle, top to bottom, bottom to top. तो ये आपने बताना है, ठीक है। पहला ऑप्शन तो गलत हो जाता है, दूसरा ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है, तीसरा ऑप्शन भी गलत हो जाता है, तो last one is the right one, नीचे से ऊपर, ठीक है। 49, what is called the term used to express a community in its final stage of succession? जो फाइनल स्टेज ऑफ सक्सेशन में होती है उसको हम क्या बोलते हैं?
आपने सक्सेशन के बारे में पढ़ा होगा जी, बिल्कुल सही। इसका आंसर आपका क्या रहेगा sir? That the part climax. Movie के बारे में आपने पढ़ा होगा, क्लाइमेक्स क्या था, तो वैसे ही इसका फाइनल क्या था, क्लाइमेक्स था। Which process occurs after a volcanic eruption? Volcanic eruption के बाद क्या होगा सर? वॉल्केनिक इरप्शन से क्या होगा, उसके आसपास जितनी वेजिटेशन होगी वो बर्बाद हो जाएगी। सर अगर वो बर्बाद हो जाएगी तो क्या होगा, उसके बाद नई प्रजाति आएगी। साजिद अहमद राथर सर मेरा नाम भी लीजिए, ठीक है। तो वॉल्केनिक इरप्शन से एक क्या होगा, आपकी वो वेस्ट हो जाएगी, ठीक है, तो उससे नई, अ, प्रजाति आएगी। जब नई प्रजाति आएगी तो that will be a secondary succession. B option is the right one. 51, benefit that nature provides to human beings. वो बेनिफिट्स जो ह्यूमन बींग्स को प्रोवाइड किए जाते हैं नेचर के द्वारा, तो नेचर के द्वारा एक ही बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, that is known as the ecological services. उसे हम क्या बोलते हैं सर? इकोलॉजिकल सर्विसेज, या दूसरा सिस्टम बोल सकते हैं इकोसिस्टम सर्विसेज। ये दोनों आंसर सही है, ठीक है, इकोलॉजिकल भी सही है और आपका इकोसिस्टम भी सही है। समीना अख्तर जी आपका भी नाम ले लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। 52, which of the following condition, Abhinandan ji टाह कह रहे हैं बिल्कुल सही, ऐसा ही पैशन आपको चाहिए, सल्यूट टू यू कि सर मेरा नाम फाइनल लिस्ट में देना, हाँ जरूर। Which of the following condition is true for food web? तो फूड वेब के बारे में कौन सी सही इंफॉर्मेशन है, जल्दी से बताइए। Food web, food web is a complex, आपको मैंने बताया बड़ी अनोखी होती है। तो sir food web shows many paths, तो D answer is the right one. 55, sorry हाँ 53, which one of the following is the major difference between food web and food chain? तो फूड वेब और फूड चेन में क्या डिफरेंस है? फूड वेब और फूड चेन में क्या डिफरेंस है? देखो ब्लर नहीं है, आप ऊपर से अपनी वो, अ, क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हो, 360 पे चलाओ, हो जाएगा, चल जाएगा। फूड वेब और फूड चेन में क्या डिफरेंस है? तो आपका 53 का आंसर रहेगा C option, that the food chain is a single linear and the food web is a interconnected pathway. 54 की बात करते हैं, which one of the following is the highest trophic level in grassland? सबसे ऊपर की प्रजाति इसमें कौन सी दिख रही है? सबसे नीचे की तो हमें ग्रास दिख रही है, ये तो कैंसिल। ग्रास को खाने वाला ग्रास ऊपर, वो भी कैंसिल। ग्रास ऊपर को खाने वाला लीजर्ड, ये भी कैंसिल। तो सबसे ऊपर की प्रजाति मुझे हॉक दिख रही है, ठीक है। How many percent? Simple, 10% law of energy. तो पहले आप बताइए 10% लॉ ऑफ एनर्जी दिया किन्होंने था? 55 का आंसर तो मैंने बता दिया सर 10%। अब मुझे बताइए 10% ऑफ लॉ ऑफ एनर्जी दिया किसने था?
वानी ताहा जी ने लिखा है लिंडीमैन, बिल्कुल सही। ठीक है, आगे बात करते हैं 56, what is the significance of species diversity? Species diversity के रिलेटेड क्या उसकी इंपॉर्टेंस है? तो 56 का आंसर बताइए जल्दी। अगर तरह तरह की आपको प्रजातियाँ मिलेंगी इस संसार में, अगर तरह तरह की प्रजातियाँ आपको मिलेगी संसार में, तो इससे क्या होगा, उनके डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन होंगे। सर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन होंगे तो species interact with environment and thus perform certain function. तो 56 का आंसर क्या रहेगा sir? A option. 57, in which approach, easy है, conserve the animals that need urgent measures to save it from extinction. Extinction से उन्हें बचाना है, बहुत ज्यादा जरूरी है, वो बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गए हैं। तो इन सेटू की एक्स सेटू, ये बताओ पहले। ऑन सेटू तो मैं कैंसिल कर देता हूं, इन सेटू की एक्स सेटू। तो 57 का आंसर सबसे पहले आ रहा है सी, तो बिल्कुल सही, दैट एक्स सेटू। ठीक है, हम उन्हें आउटसाइड, जैसे बोटेनिकल गार्डन्स योर। नेक्स्ट, कौन सी टेक्निक आप यूज करते हो? The gametes of threatened species are preserved in viable and fiable fertile condition for long periods. ठीक है, बड़ी देर के लिए हम यूज करते हैं उन्हें, तो that is known as cryo preservation technique. ठीक है, ये याद रखना थोड़ा। देखो क्या इस लेवल का ये पेपर होगा, देखो एग्जाम के हम 5 मिनट पहले भी नहीं बता सकते किस लेवल का ये पेपर होगा। एग्जाम के जब मिलेगा उस टाइम पे पता चलेगा। मैं कहूंगा हम अभी सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन कर सकते हैं, ये चीज याद रखो। अगर आप पहले सोचने बैठ गए कि हाँ इस लेवल का पेपर होगा कि नहीं होगा, वो मैं कहता हूं कि वो सही चीज नहीं। आप सभी को पता होगा अकाउंट, आपने अगर finance account assistant का एग्जाम दिया था, अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन पेपर आया उसका, आपने देखा होगा। हम सब सोच रहे थे बड़ा मुश्किल आएगा, तो वो चीज नहीं हुई। तो कुछ कह नहीं सकते, एग्जाम पे डिपेंड है। तो 59 का आंसर बताइए अब। इंट्रोड्यूस अनइंटेंशनली और डेलिबरेटली, अगर एलियन स्पीशीज को किसी में घुसा दिया जाए तो क्या होगा? मतलब कि ये मेरा खेत है, अगर ये मेरा खेत है, इधर कोई एलियन घुस गया, ठीक है, इधर कोई एलियन घुस गया तो क्या होगा? तो इधर के जितने भी इंडिजीनियस स्पीशीज है उन्हें भगा देगा। ठीक है, तो D answer is the right one. 59 का आंसर क्या रहेगा sir? D option. 60th, Which phenomenon explains that when a species become extinct, the plant and animal species are also become extinct that are obligately associated with the host species?
सिक्सटीएथ का answer that known as co extinction, इसे हम बोलते हैं को एक्सटिंक्शन, ठीक है, जो उस पर डिपेंड है, ठीक है, वो क्या है फिनोमिना जो उन पे डिपेंड है। When species become extinct the plant and species also become extinct that are obligately associated with the host species, ठीक है। तो आगे बात करते हैं, देखो 120 तक होंगे, 120 के ऊपर है तो 150 तो नहीं बना पाया एक्चुअल में मैं, अगर 150 बनाता तो रात के 1 बजे हम इधर तक ही रहना, इधर ही रहना था। फिर 61 कहता है what are the species called whose members are in danger of extinction but the reason is unknown. Unknown की तो बड़ी इंपॉर्टेंस है, अननोन की बड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंस है इधर। तो 61 का क्या सही आंसर रहेगा? इनडिटर्मिनेंट, बिल्कुल सही, indeterminate. What happens when the food energy passes from herbivores to carnivores and to the next organism? क्या होता है जब फूड एनर्जी हर्बीवोरस से कार्निवोरस में जाती है, कार्निवोरस से नेक्स्ट ऑर्गेनिज्म में जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं? अमाउंट ऑफ एनर्जी इंक्रीज होती है, अमाउंट ऑफ एनर्जी डिक्रीज होती है, जल्दी से बताइए sir. 10% of energy most important, तो this is the right one, that the B option is the right one, घटती है। 63 energy stored at consumer level, उसे हम क्या बोलते हैं? वो एनर्जी जो हम कंज्यूमर लेवल पे स्टोर करते हैं, तो इसका सी आंसर रहेगा, ठीक है, कंज्यूमर वर्ड यूज हुआ तो सेकेंडरी आपका सही आंसर रहेगा। 64 की बात करते हैं, which of the following is the driving force of ecosystem, मतलब ecosystem किसके बलबूते पे चल रहा है? The main factor that is the sunlight, sunlight is the solar energy, तो solar energy is the right one. 65 ecological service बताइए जल्दी इसमें से, ठीक है, जो हमें ecosystem सर्विस दे रही है, क्या पोल्यूशन हमें ecosystem दे रहा है? सर हम उन्हें दे रहे हैं, हमारी ओर से वो है, तो पहला और दूसरा ऑप्शन तो गलत। जल्दी से बताइए थर्ड आंसर है कि फोर्थ आंसर है? पोल्यूशन तो हमारी देन है ना, तो वो इकोलॉजिकल सर्विस तो है नहीं। तो 65 का क्या आंसर होना चाहिए sir? That the C one, CO two fixation, O two release और पॉलिनेशन, ये सब कुछ ecosystem करता है, that known as the ecological services. 66 which one of the following statement is incorrect, तो कौन सी इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट है आपने वो बताना है। कहता है forest ecosystem leads to the extinction of all organism, बिल्कुल गलत सर, वो तो उनके लिए घर है, वो उनके लिए एक्सटिंक्शन कैसे बन जाएगा? तो ये ऑप्शन आपका सही है इसमें क्योंकि ये गलत है। 67 1936 में पहली इंडिया की नेशनल पार्क कौन सी थी? 1936 में इंडिया की पहली नेशनल पार्क कौन सी थी? उसका दूसरा नाम है सर हैले, दूसरा नाम क्या है सर? हैले नेशनल पार्क। अगर रिसेंट की बात करें तो उसका नाम चेंज हो गया, that is in Uttarakhand for tigers, Jim Corbett, बिल्कुल सही, ठीक है, तो Jim Corbett is the right one. 68 इसमें से बताना है कौन कौन सी इंफॉर्मेशन इनकरेक्ट है, इसमें से कौन कौन सी इंफॉर्मेशन आपकी इनकरेक्ट है वो बताइए।
नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात हो रही है, ठीक है। तो मैं बता दूं इसमें जो जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो दोनों की दोनों ही गलत है, तो both A and B is the right one, क्योंकि जो नेशनल पार्क है वो एक पर्टिकुलर स्पीशीज के लिए नहीं होती, बाकियों को भी किया जाता है। नो डाउट कि उसमें बताया जाता है जैसे जिम कॉर्बेट टाइगर के लिए मशहूर है, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं होता कि वो सिर्फ और सिर्फ टाइगर को ही कंजर्व करेगी, लेकिन बाकी भी उधर होते हैं। तो आगे बात करते हैं आपका which one of the following is India first mixed world heritage site. तो आपने first mixed world heritage site बताया, ठीक है। तो मिक्स्ड, ध्यान सुना, मिक्स्ड हेरिटेज साइट वो होती है जो बनाई जाती है for both natural and cultural heritage, जो नेचुरल भी होती है और कल्चरल कंजर्वेशन पे भी होती है, ठीक है। तो इंडिया की ये कौन सी थी वो बताइए। ये मैं बता दूं ये सिक्किम में है, कहां पे सर? सिक्किम में, ये मैंने बता दिया। तो सिक्किम वाला नाम तो मुझे एक ही दिख रहा है, दैट इज खंगचेनजेंगो, ठीक है, B is the right one. आगे बात करते हैं सेवेंटियथ क्वेश्चन, करेक्ट आंसर बताइए। मैन, आप सभी ने मैम मैप के बारे में पढ़ा होगा, सॉरी मैन एंड बायो, बायोस्फीयर, ठीक है। तो आपको पता होगा उसने टोटल हमारे इधर बायोस्फीयर रिजर्व्स कितनी है सर? हमारे इधर टोटल बायोस्फीयर रिजर्व्स है 18। टोटल बायोस्फीयर रिजर्व्स कितनी है सर? 18, जिसमें से मैब ने, जिसमें से मैब ने सिर्फ और सिर्फ 12 को रिकॉग्निशन दी है, ठीक है। तो कहता है मैब जो है वो स्टार्ट 1986 में स्टार्ट हुआ, बिल्कुल सही सर। दूसरा बोलता है that the Nilgiri was the first, बिल्कुल सही सर, पहला भी सही है दूसरा भी सही है। तो सेवेंटी का आंसर क्या रहेगा sir? Both are the correct one. तो गाइस साथ में लाइक करते रहिए सेशन, आपको बार बार बोलना पड़ता है, बिना बोले कोई भी काम किया करो, ठीक है। अब जैसे गर्मियां आ रही है ना, तो गर्मियों में पानी की बोतल अगर खत्म होती है तो मम्मी के बिना बोले पान, पानी की बोतल भर के रख देना, नहीं तो बहुत गालियां पड़ती है। तो बात करते हैं 71, what will be the effect of global warming on mangrove forest? Effect of mangrove forest global warming का 71 का आंसर बी आ रहा है, बिल्कुल सही, ठीक है। तो इसका आंसर यही रहेगा डैट द जो मैनग्रोव फॉरेस्ट है उसके जो बड़े बड़े एरिया होंगे वो सबमर्ज हो जाएंगे, ग्लोबल वार्मिंग से क्या होगी सर? गर्मी आएंगी, गर्मी आएंगी तो वो अंदर आप कह सकते हो धस जाएंगे। 72, A person wants to visit the national park Ranthambore, Gir and Bandipur. बड़ा मंचला इंसान है, कह रहा है मैंने तीन तीन नेशनल पार्क जाना है, पहला रणथंभौर जाना है, फिर गिर जाना है, फिर दूसरा कब बंदीपुर जाना है। अब कहता है to which one of the following state does he need to go in this connection, he need not to go, sorry, ठीक है, कहां पे वो नहीं जाएगा आपको पता होना चाहिए। रणथंभौर कहां पे है सर? रणथंभौर हमारा है राजस्थान, तो राजस्थान ऑप्शन तो गलत हो जाता है। सर गिर कहां पे है? सर गिर इज इन गुजरात, तो ये भी कैंसिल हो जाता है। सर बंदीपुरा कहां पे है? ठीक है, बंदीपुरा कहां पे है सर? जल्दी से बताइए बंदीपुरा कहां पे है सर? बंदीपुरा हमारा कर्नाटका, तो ये भी कैंसिल होता है। तो Kerala is the right one, ठीक है, क्योंकि उसे केरला जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इन तीनों जगहों पे जाने की जरूरत पड़ेगी। 73 फर्स्ट नेशनल पार्क मैंने आपको बता दिया, first national park was Hailey national park was named as, ठीक है, तो जिम कॉर्बेट था एक्चुअल में, तो इधर आंसर आपका हेले आ जाएगा, उसका पुराना नाम। 74 चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन के बारे में आपको पता होगा। आप सबसे पहले बताइए चिपको आंदोलन स्टार्ट करने वाले कौन थे, उनका नाम बताइए जल्दी से। चिपको मूवमेंट को स्टार्ट किन्होंने किया था? हाँ, डिफॉरेस्टेशन तो हाँ सुंदरलाल बागानू जी ने स्टार्ट किया था, उनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। तो आ, इसमें आपका क्या आता है डैट चिपको आंदोलन कब से किसके रिलेटेड है? That the 74 is the B one is the right one, conservation of forest. 75 the objective of biosphere reserve is, biosphere reserve का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है वो बताइए। तो ये तीनों के तीनों इसके मेन मकसद हैं, तो ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो कोई थका तो नहीं है ना? मैं थोड़ा बहुत थक गया हूं। 76 कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, नीचे दी गई इंफॉर्मेशन को कंसीडर कीजिए और बताइए कौन सा करेक्ट है, ठीक है। जिम कॉर्बेट की बात होती है that it is the oldest, बिल्कुल सही सर। उसका पहला नाम हैले था, बिल्कुल सही सर। और वो टाइगर कंजर्वेशन के रिलेटेड है, बिल्कुल सही सर। ये तीनों के तीनों सही हैं, तो all are the right one, ठीक है। 76 का क्या आंसर है सर? B option. तो आगे बात करते हैं, हाँ पानी वाली ब्रेक मैंने तो पी लिया, आप सब भी पी सकते हैं। तो 77 which one of the following is not a site for in situ, in situ की कौन सी साइट नहीं है ये, वो बताइए आप।
ठीक है, मतलब कि इन अदर वर्ड्स वो एक्स ए टू कह रहे हैं। आप बताइए एक्स ए टू कौन सा है इसमें से? X A to sir botanical garden है। 78 नीचे देखिए इंफॉर्मेशन को पढ़िए और बताइए कौन सा सही है। कहता है biodiversity hotspot located in tropical regions, गलत sir, only in tropical region, बाकी रीजन्स में भी आपको मिलेगा। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो जाता है, ये तो सही है नहीं। इंडिया इज फोर biodiversity, मैं पांच बारी बोल चुका हूँ शायद से आज के लेक्चर में ही, that the India के सिर्फ और सिर्फ दो ही, चार सॉरी biodiversity हॉटस्पॉट है, eastern Himalaya, western Himalaya, western Ghats and Andaman Nicobar island, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा सर 78 का, that the second one is the right one, ठीक है। सॉरी उन्होंने फोर biodiversity हॉटस्पॉट बोला है, हाँ मुझे टोक दिया करो अगर मैं कहीं गलत जा रहा हूँ, ठीक है ठीक है। तो आपके ये चार नाम गलत लिखे, ठीक है ना, वो तो सही लिख दिया इन्होंने, तो neither one and the two is the right one. तो 78 का आंसर करेगा सर नीदर। आगे बात करते हैं 79, cities is related to, 79 का बताइए, cities C I T E S, cities is related to किसके रिलेटेड है, इसकी फुल फॉर्म ही बता दीजिए, वही बताना आपने। डैट इसकी फुल फॉर्म रहेगी A option is the right one, the convention, ठीक है, of international trade in endangered species of wild fauna and flora, ठीक है। 80th Ramsar convention, the place Ramsar, आप सभी को मैंने बताया डैट रामसर जो था ये एक जगह है, कहां पे है सर, ये ईरान में है। इसलिए हमारी फर्स्ट मीटिंग हुई थी कहाँ, ठीक है, तो कब हुई थी सर, सेकंड फेब को हुई थी इन 1971, सेकंड फेब 1971, ठीक है। 81 नेशनल पार्क के रिलेटेड तीन चार क्वेश्चन है, अब आगे ध्यान से सुनना। E R Eravikulam national park कहां पे है, मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी ट्रिक के ऊपर, होप सो आप सबने वो देखी होगी, ठीक है। मैंने इंजीनियर रवि वर्ड यूज किया था उसमें। तो सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ के होते हैं सर, केरला के होते हैं, तो इंजीनियर रवि ऐसे याद रखिए, इंजीनियर रवि। आगे बात करते हैं 82 नामदपा नेशनल पार्क। अब नामदपा नेशनल पार्क आप बताइए कहाँ की है, तो नामदपा सर अरुणाचल प्रदेश की है। आपका Nagarhole national park sir, Nagarhole national park हमारी हो जाती है that the Karnataka. 84 Keibul Lamjao national park, ठीक है, वन ऑफ द फ्लोटिंग, ठीक है, ये आपकी फ्लोटिंग हमारी हो जाती है, तो फ्लोटिंग वाली जो हमारी नेशनल पार्क है कहाँ पे है सर, 84 का आंसर है that is in Manipur.
Dash is known as the ecological state of species being unique to the specific geographical area location. मतलब कि आपने बताना है कि उस लोकेशन में अगर वो मिलता है, वो प्राणी मिलता है, बिल्कुल सही, लोकतक लेक, ठीक है, आपने ऊपर वो बताया, तो अगर वो स्पेसिफिक पर्सन आपको उसी एरिया में मिलेगा तो उसको हम क्या बोलते हैं। लाइकवाइज मैंने आपको हमेशा बोलते आया हूं, I am endemic to J and K, मैं जे एंड के का वासी हूं तो आपको मैं जे एंड के में ही मिलूंगा। कभी घूमने गया तो बात अलग है, कभी कभी का राह घूम जाता हूं मैं। तो that is known as endemic, उसे हम क्या बोलते हैं sir, endemic. 86, relative contribution of various green house gases to total global warming, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, सबसे बड़ा फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा। तो सबसे पहले क्या आएगा, साक्षी गुप्ता जी ने लिखा है 86 का आंसर ए, ध्यान से देख लीजिए क्या ए है। सर आप कहां से हो? देखो मैं जे एंड के का हूं, जे एंड के में जम्मू डिस्ट्रिक्ट का हूं और जम्मू से गांधीनगर रीजन का, ठीक है। तो 86 का आंसर क्या आएगा सर, ए ऑप्शन। हाँ पीडीएफ में डाल दूंगा, ठीक है, मैं एक्चुअली लास्ट की भूल चुका था। तो क्या आएगा इसका answer sir, carbon dioxide, methane, CFC and nitric oxide, ठीक है, ये सही है, ठीक है, A answer is the right one. 87, without the earth's atmosphere, ठीक है, अर्थ्स एटमॉस्फेयर के बिना the earth's average temperature would be well below the dash temperature of water. आपको मैं बता दूं, आप सब सोचते होंगे सर ग्लोबल वार्मिंग बड़ा गंदा है, लेकिन मैं आपको बता दूं ग्लोबल वार्मिंग भी एक हद तक अच्छा है, एक हद तक। आप सभी को पता है excess of everything is bad, हर एक चीज का जो एक्सेस है वो बुरी चीज है। तो ग्लोबल वार्मिंग हमने कुछ एक्सेस में कर दिया, उसके कारण इसका इफेक्ट दिख रहा है, ठीक है। तो ग्लोबल वार्मिंग अगर बाय चांस नहीं होता तो अभी तक हमारा टेम्परेचर बिलो फ्रीजिंग होता, हम जम गए होते, हमारी तो लाइफ पॉसिबल नहीं होनी थी, ठीक है। 88, ओजोन जो है कितने एटम्स का बना है, ऑक्सीजन के कितने एटम से बना है सर ओजोन, ठीक है जल्दी बताइए, ओजोन जो है ऑक्सीजन के, बिल्कुल सही, इसका फॉर्मूला क्या होता है सर, ओ थ्री, तो three is the right one. 89, which is the first place where scientist found the thinning of ozone layer. तो सबसे पहले ओजोन लेयर की थिनिंग उन्होंने कहां पे पाई थी? उन्होंने देखा हाँ भाई ओजोन खतरा आ गया ओजोन का, तो सबसे पहले कहां पे पाया गया था?
ये हमारा एक कॉन्टिनेंट है जहां पे कोई नहीं रहता, that the Antarctica. B option is the right one. Ninetieth, 1987 में एक प्रोटेक्शन साइन हुआ था ट्रीटी का ऑफ ओजोन लेयर, ठीक है, ओजोन लेयर का प्रोटेक्शन साइन हुआ था 1987 में, तो उसका क्या नाम है वो बताइए। ठीक है, तो नाइनटीथ का आंसर सर रहेगा डी ऑप्शन। क्या रहेगा? D option, Montreal protocol. आगे बात करते हैं नाइनटीथ के बाद, which compound which use in fire extinguisher, ठीक है, फायर एक्सटिंग्विशर में कौन सी गैस यूज की जाती है, जल्दी से बताइए। फायर एक्सटिंग्विशर में कौन सी गैस यूज की जाती है? हेलॉन्स, ठीक है, C option is the right one. आगे बात करते हैं 92, प्रोडक्टिविटी का यूनिट क्या है? जल्दी से बताइए प्रोडक्टिविटी का यूनिट क्या है, हम उसे किसमें तोलते हैं? That the gram metre per year या kilo, kilo calories metre per year, ठीक है। 93, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इधर मैं गारंटी देता हूं बड़े से क्वेश्चन, इधर जो बच्चे हैं ना उनके जज्बात काम आएंगे, वो पलट जाएंगे अपने आंसर से, पलटने वाले बहुत। तो क्वेश्चन का आंसर ध्यान से देना। कहता है अगर एक फ्रॉग जो है वो इंसेक्ट को फीड अप करता है, ठीक है, तो जो फ्रॉग है वो किसकी एग्जांपल है वो बताइए। साक्षी गुप्ता जी कह रहे हैं सी, सी आंसर आ रहा है। देखो साहिल सिंह राजू जी लिख रहे हैं प्राइमरी, सेकेंडरी मैक्सिमम आंसर आ रहा है, प्राइमरी भी आने बैठ गया। तो मैं बता दूं ये गलत है, primary, secondary is the right one. ध्यान से देखो, सबसे पहले हमारा क्या होगा, आपका एक फ्रॉग है, ठीक है, frog is our prime, sorry पहले ग्रास है, ग्रास के बाद इंसेक्ट है, इंसेक्ट के बाद सर फ्रॉग है। तो इंसेक्ट हमारा कौन सा होगा sir? Insect is our primary, ठीक है ना। तो सेकंड हमारा आपका जो सेकेंडरी गिना जाएगा, तो सेकेंडरी हमारा कौन सा गिना जाएगा सर? फ्रॉग गिना जाएगा, ठीक है। तो frog is the secondary one. इधर एक क्वेश्चन मार्क डाला मैंने, बताइए इधर क्या आएगा?
जल्दी से बताइए इधर क्या आएगा। 94 फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, उसके बाद उनको कौन खाएगा? फिशेस से ही आंसर आ रहा है, तो that the fishes is the right one, fishes को खाएगा मैन फिर, ठीक है। 95, what is the missing level of the organisation? ठीक है, तो इसमें भी मिसिंग बताइए क्या आएगा। ग्रास को ग्रास ऊपर, ग्रास ऊपर के बाद कौन? देखो एलिफेंट को तो हम खाएँगे नहीं, लॉयन को भी नहीं, वुल्फ को भी नहीं, तो बर्ड्स ही बचा, तो birds is the right one, ठीक है। मोस्ट अप्रोप्रिएट देखा करो उधर। 96, सन के बाद हर्बीवोरस, हर्बीवोरस के बाद कार्निवोरस, कार्निवोरस के बाद top carnivorous. The symbol given below each arrow indicates the loss of energy from ecosystem. In what form is this energy loss? Sir question आपने इतना बड़ा दे दिया, आंसर इसका बड़ा मामूली सा है। तो हमारी जो होती है ये किसके कारण होती है सर? रेस्पिरेशन। तो रेस्पिरेशन हम इसमें क्या सही आंसर रहेगा सर 96 का, that the B one is the right one, ठीक है। 97, a chicken has just eaten a worm. एक चिकन है उसने वॉर्म को खाया है। When a man sees this, इधर मंचला में इंसान है, इंसान का मन बड़ा मंचला है, उसने चिकन को देखा नहीं, उसको पकाया नहीं, ही ईट्स दैट चिकन, उसने वो चिकन खा लिया। To which trophic level does the man belong? तो इसमें ट्रॉफिक लेवल कौन सा होगा उस इंसान का, जल्दी से बताइए। टर्शरी आंसर आया बिल्कुल सही, ठीक है। तो होप सो आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। अगर जो मैंने ऊपर आपको कंसेप्ट दिए थे वही कंसेप्ट इधर मैं यूज कर रहा हूं। पहला अगर प्राइमरी की बात करें, that will be our worm, secondary is our chicken and the tertiary is our man. 98, which one of the following represent the pyramid of number? Pyramid of number आपको पता होना चाहिए सर। जो पिरामिड ऑफ नंबर है it can be inverted as well as upright, वो दोनों हो सकते हैं। मैक्सिमम वो आपका, अ, जो होता है अपराइट ही होता है, इन्वर्टेड किसी किसी केसेस में होते हैं, ठीक है। तो इन्वर्टेड एंड अपराइट सिर्फ और सिर्फ ए और बी ऑप्शन सही दिया है, तो कौन सा सही रहेगा? ए एंड बी, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा 98 का? D answer. 99, what does the following pyramid represent? तो ये पिरामिड आपको साइड पे दिया मैंने, तो ये कौन सा पिरामिड है, ये आपको क्या पिरामिड बता रहा है, क्या दर्शा रहा है?
आप देख सकते हो इट इज अपराइट, ठीक है। अगर ये अपराइट है तो इन्वर्टेड वाले तो ऑप्शन मैं गलत कर देता हूं। और आप देख सकते हो तो प्लांट्स लिखे हैं, फिर गोट लिखा है, फिर वुल्फ लिखा है, फिर लॉइन लिखा है। तो इसका आंसर क्या रहेगा sir? 99 is the D option is the right one. It is a grassland ecosystem का नंबर है, ठीक है, नंबर घटता है। हंड्रेड क्वेश्चन, अपनी सेंचुरी बच गई। विराट, विराट कोहली की होप सो सेवेंटी फर्स्ट भी बड़ी जल्दी आ रही है उसकी सेंचुरी, हमने इधर मार दी है। कहता है कि पायनियरिंग और क्लाइमेक्स से बीच वाली जो कंडीशंस है उन्हें हम क्या बोलते हैं? हंड्रेड का बी आने बैठ गया, तो हंड्रेड का बी सही answer, transitional community is the right one. अब आगे बढ़ते हैं, ये मैंने कुछ प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन उठाए हैं, ठीक है। अब इधर से फिर से एक मैंने आपको बोला आज 120 के ऊपर जाना हमने, तो थकना नहीं है, आज कुछ तूफानी करते हैं। तो बोलता है पहला question, the concept of green house gases are postulated by. Green house gases पहले सबसे पहले किसने दिया था? ये ना थोड़े से ट्विस्टेड क्वेश्चन आने वाले हैं, जो आगे मैंने 20-25 क्वेश्चन लेके आया ना आपके लिए, सो तो कर लिए। अब हमारी गिनती फिर से वन से स्टार्ट हो जाएगी। तो बी और सी में बच्चों को कंफ्यूजन है मेरे हिसाब से, तो जो सी कह रहे हैं तो मैं उनको कहूंगा आप सही जा रहे हैं बच्चों। तो Joseph Fourier is the right one, that he was a French mathematician and physicist. उनको ग्रीन हाउस इफेक्ट की डिस्कवरी भी उनकी जा, जाती है, ठीक है। तो ये चीज भी आपने याद रखना, ठीक है। आगे बात करते हैं फिर 102, which one of the following natural occurring greenhouse gases cause the highest percentage of greenhouse effect? तो ग्रीन हाउस इफेक्ट करने वाली सबसे ज्यादा गैस आपकी कौन सी है, ठीक है, कौन सी सबसे ज्यादा आपको इधर मिलेगी नेचुरली अकरिंग, ठीक है। सब पेपर इसी लेवल का होगा कि हाई? देखो अभी भी मैंने पहले डिस्कस किया था कि पेपर का हम कुछ नहीं कह सकते, मनुष्य बड़ा चंचला है, मैं बड़ी बार यूज कर, कर चुका हूं। एग्जामिनर अगर उस टाइम पे अच्छा होगा तो आसान पेपर भी डाल देगा, जैसे उसने फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का डाल दिया। बच्चे लिख रहे हैं सीओ टू, संदीप शर्मा जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया, मैं बता दूं तो जल्दी से कमेंट करने बैठ जाओ जो संदीप शर्मा जी ने लिखा है।
ठीक है, CO2 नहीं है, आप सर्च भी कर सकते हो, ठीक है। That the water vapour is the most potent of the green house gases in earth atmosphere. अगर अर्थ एटमॉस्फेयर में बात करें तो जो वाटर वेपर है वो सबसे ज्यादा है। The UN convention on climate change ratified by more than 50 countries become effective on, कब ये इफेक्टिव आया था? एक क्लाइमेट चेंज मतलब यूएनएफसीसी, ठीक है, यूएनएफसीसी, हाँ बहुत जल्द मैं भी करवाऊंगा एग्जाम कंडक्ट, जल्दी से बताइए। यूएनएफसीसी, तो इसका आंसर क्या रहेगा सर? मार्च 21 1994। Which one of the following is not a green house gas? तो नीचे देखिए ऑप्शन में से आपने ग्रीन हाउस गैस बतानी है कौन सी नहीं है, बड़ा इजी है। हाँ 1994 है थर्ड का आंसर, बिल्कुल सही। नाइट्रोजन सभी ने सही आंसर दिया है that nitrogen is not a green house gas. अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की, the green house effect is mostly caused by, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है किसके कारण होता है? अब आपका सही आंसर आएगा दैट द CO2, ठीक है। तो फिफ्थ का आंसर क्या रहेगा सर? फिफ्थ का आंसर ए रहेगा, carbon dioxide in the atmosphere. आगे बात करें six question, climate change is caused by, जो क्लाइमेट चेंज है वो किसके कारण होता है? ये ना आपका इन्वायरमेंटल इश्यूज के रिलेटेड आ गया क्वेश्चन, जल्दी से बताइए। सिक्स का डी आंसर है, all, all are the right one, ठीक है। तो इसके कारण क्लाइमेट चेंज हो रहा है, एक ग्रीन हाउस गैस के कारण हो रहा है, ओजोन लेयर हमारी घटती जा रही है उसके कारण हो रहा है, and all, uh, are the right one, ठीक है। गाइस देखो सेशन को लाइक करो, सेशन खत्म होने वाला है, उससे पहले पहले मुझे 200 लाइक चाहिए। Seventh question, ozone layer restricts, ozone layers क्या रिस्ट्रिक्ट करती है?
ठीक है, इट रिस्ट्रिक्ट्स अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस। आगे बात करते हैं eighth, which one of the following is related to ozone formation? Ozone formation के रिलेटेड कौन सा इसमें से? दैट फोटोकेमिकल प्रोसेस, ठीक है, फोटोकेमिकल प्रोसेस जो है it is related to the ozone formation. As it is goes through this process, बड़ी ज्यादा इसमें से organic compounds and nitrogen oxide जो है वो फॉर्म होती है, तो इसलिए इसे हम फोटोकेमिकल प्रोसेस इसका सही आंसर रहेगा। आगे बात करते हैं the concept of carbon credit originated from which one of the following? Carbon credit, ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं, एक तरह से ना उधार दे देते हैं कि फॉर एग्जांपल बोला जाता है कि हाँ अगर किसी कंट्री को बोला गया कि आप इतना ही कार्बन एमिट कर सकते हो, अगर वो कम एमिट करते हैं तो उनके पास कुछ क्रेडिट बच जाता है और वो जो क्रेडिट है वो आगे दे देते हैं। तो कौन से कंसेप्ट में आया था? दैट काइटो प्रोटोकॉल, ठीक है, आप सभी को पता होना चाहिए डेट कार्बन क्रेडिट में क्या होता है, कंट्री जो है वो दूसरों को अमाउंट ऑफ कार्बन एमिशन दे सकती है और उसके बदले कुछ भी उनसे पैसे भी ले सकती है, ठीक है। Next one, earth summit was held in, earth की summit was held in UN conference on environmental and development, UNCD, Rio de Janeiro में हुआ था। कब हुआ था वो बताओ, ठीक है, इसका आंसर तो मैंने बता दिया, कब हुआ था, डेट बताओ मुझे, डेट। हाँ 1992, ठीक है, बिल्कुल सही। Global 500 award is given for achievement in the field of, तो ग्लोबल 500 अवार्ड है किस पर्पस के लिए दिया जाता है? तो ऑब्वियसली आता है जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं सर उसी के पर्पस होएगा, आप बाहर से तो कोई क्वेश्चन डालोगे नहीं, तो क्या सही आंसर रहेगा, किसके लिए दिया जाता है ग्लोबल 500? फॉर इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन होता है, ठीक है। तो इलेवेंथ का आंसर क्या रहेगा? Environmental protection. Twelfth, global warming is cause due to the emission of, जो आपका ग्लोबल वार्मिंग है वो किस कारण होता है, ठीक है, तो ट्वेल्थ का आंसर क्या रहेगा? Carbon dioxide. Urbanisation and industrialisation are detrimental to, जो अर्बनाइजेशन है और जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है किसके डेट्रीमेंटल है, किसका रिजल्ट देती है वो, ठीक है, तो आप सभी को बता दूं तो इसका आंसर क्या रहेगा? डी वन। उसके कारण सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कंसेप्ट आ रहा है हमारे सामने, इन्वायरमेंटल ecology का आ रहा है, प्रिजर्वेशन एंड biodiversity का। देखो थोड़े से क्वेश्चन है, थोड़े से डिफरेंट है। देखो मैं चाहता हूं कि आपका ना एक भी मार्क्स ना कटे, तो उसके कारण इधर से नॉलेज लेके जाओ, ये मत सोचो बच्चों के मुझे पता है कि बड़े से कंप्लेंट्स आएंगे सर इस तरह का पेपर नहीं आएगा, नहीं आएगा, तो मैं वही चीज कहूंगा कि पेपर हमने सेट नहीं करना। एजेंडा 21 किसके रिलेटेड है?
एजेंडा 21, जल्दी से बताइए। तो आंसर बी आ रहा है। इमरान अशरफ जी ने लिखा है ए, ए, हाँ बिल्कुल सही, फर्स्ट, फर्स्ट अर्थ समिट, ठीक है, बी नहीं आएगा, जो फर्स्ट अर्थ समिट हुई थी उसमें एजेंडा 21 अडॉप्ट हुआ था, ठीक है। तो आगे बात करते हैं। तो फर्स्ट अर्थ समिट कब हुई थी? 1992 में रियो डी जेनेरिया में। Next fifteenth, the use of fossil fuels is responsible for the increase in the amount of which gas in the atmosphere? That the CO2, carbon dioxide, ठीक है। सिक्सटींथ, इन्वायरमेंटल कुजेंट्स कर्व, ठीक है, एक कर्व के रिलेटेड है, वो बताइए। ये ना एक कर्व होता है, it shows the relationship between economic progress and environmental degradation, ठीक है। ये ग्राफ, ग्राफ के रिलेटेड आ गया थोड़ा सा क्वेश्चन। तो मैं आपको बता दूं, ये जो एक कर्व है ना, ये आपको बताएगा किसके बीच में रिलेशनशिप, इकोनॉमिक प्रोग्रेस और इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन। ये हमें डिस्क्राइब करता है कि एक कंट्री ने कितना पोल्यूशन इंक्रीज किया है। ये हमें क्या डिस्क्राइब करता है, एक कंट्री ने कितना पोल्यूशन इंक्रीज किया है। तो ऑब्वियस है सी बात है डैट वो पोल्यूशन एमिशन बताएगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा, डी वन, याद रखना। आगे बढ़ते हैं फिर सिक्स सेवनटीन्थ क्वेश्चन, घबराओ मत, सेशन खत्म होने वाला है। Consider the following statement about Montreal Protocol. Montreal Protocol के बारे में बताइए, कौन सी इंफॉर्मेशन इसमें सही दी गई है, ठीक है। द वीना प्रोटेक्शन जो थी फॉर द ओजोन लेयर, ठीक है, इसमें मेन इशू था, तो उसमें मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था, depletion the ozone layer in 1987 ये पास हुआ था। तो सेवनटीन का क्या आंसर रहेगा सर? बोथ तुक्का। ओहो, आपको मैं कहूँगा कि आपका तुक्का भी सही हो गया आज, ठीक है। तो इसका आंसर बोथ ही है। तो सेवनटीन्थ का C answer is the right one, both are the right one. Hockey stick graph indicates, hockey stick, देखो कभी कभार ना आपको कैलकुलेटेड रिस्क भी लेना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, आपको उधर क्वेश्चन आने 120, अब आपको पता है कट ऑफ अराउंड चलो 90 के भी हम ले लेते हैं सर, 90, 100, 100 तक जाएगा कट ऑफ। अब आप उधर क्वेश्चन ही 80 का अटेम्प्ट करके आओगे तो आप तो पहले ही कंपटीशन से बाहर होगे।
ठीक है, तो उस टाइम पे आपको एक कैलकुलेटेड रिस्क लेना पड़ता है। आपने ऑब्वियसली बात है, अब आप उधर 80 करके आओगे, आप तो कंपटीशन से पहली बार होगे, आपकी जो सिलेक्शन है वो होना, होनी भी होगी तो वो भी नहीं हो सकती अब। तो उसके लिए आपको 80 तक 100 पहुँचने के लिए कुछ रिस्क भी लेना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे अभी तुक्का ठीक हो गया, हो सकता है। तो 18 का आंसर क्या रहेगा? तो हॉकी स्टिक ग्राफ जो है वो हमें शो करता है average global temperature over the past several 1000 years, 1000 के अंदर अंदर, ठीक है, ये याद रखना। ये भी रिसेंटली ना थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन है, मैं मानता हूं, ठीक है, तो लेकिन ये आपको यूपीएससी में मदद करेंगे। तो कहता है हॉकी स्टिक जो ग्राफ है वो क्या इंडिकेट करता है, ठीक है, तो क्या इंडिकेट करता है hockey stick graph? That the D1 increase in global temperature. 19 following gases released from rice field in the most prominent quantities, ये बताइए उसे क्या बोलेंगे, ठीक है, साइंस के रिलेटेड आ गया थोड़ा, एनारोबिक, तो methane is the right one. Twentieth की बात करते हैं, which one of the following group of gases contribute to green house gas, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस, बस तीन क्वेश्चन रह गए। देखो मेरे एंड से तो सब कुछ साफ है। तो कहता है कौन से ग्रुप ऑफ गैसेस है जो ग्रीन हाउस के लिए कंट्रीब्यूट करता है, तो ट्वेंटी का आंसर क्या रहेगा? मोस्ट अबंडेंट गैस, तो carbon dioxide and methane. 21, बस दो तीन, हाँ तीन क्वेश्चन रह गए, घबराओ मत, खत्म, उसके बाद सोने चलेंगे। तो which one of the following is the correct definition of agenda 21? Correct definition of agenda 21, अभी हमने पढ़ा कि वो फर्स्ट अर्थ समिट में अडॉप्ट की गई थी, तो एजेंडा 21 की करेक्ट डेफिनेशन क्या है? That it is an action plan for, किसके लिए रिलेटेड था एजेंडा 21? सर वो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रिलेटेड है, याद रखना। 22, environmental degradation means, environmental degradation का क्या मतलब है? तीनों के तीनों सही है, ठीक है, तो D is the right one. 23 खत्म, ठीक है, last question, which of the following condition indicate the impact of global warming? तो ग्लोबल वार्मिंग का इंपैक्ट कौन बताता है?
Melting of glacier, lowering gas of sea level, changes in weather condition, rise in global temperature. हाँ हाँ पीडीएफ मिल जाएगा, घबराओ मत। जल्दी से ट्वेंटी थ्री का आंसर। बिल्कुल सही, सुहान जी ने सही बोला है, राइज ऑफ सी लेवल होता है, तो आप पढ़ा कीजिए, lowering down of sea level नहीं होगा, ठीक है ना। तो ऑल ऑफ दिस इसका राइट आंसर नहीं है, ध्यान से पढ़ा करो। जो सी लेवल है वो तो ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, C one is the right one, one three and four. यही चीज आपको सिखानी थी मैंने में। लास्ट क्वेश्चन देखो, आप सभी में मैक्सिमम देखा था, आप ऑल ऑफ द अबव कर रहे थे, लेकिन ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो कि जो सी लेवल को है वो राइज करता है, डिक्रीज नहीं करता, ठीक है। ये लोअर डाउन कह रहा है। तो ये थे हमारे कुछ 123 क्वेश्चंस अराउंड हमने आज किए। होप समझ आए होंगे, अच्छे लगे होंगे, अच्छे लेवल के क्वेश्चन डाले थे। पहले थोड़े से इजी थे, फिर मॉडरेट भी रखे, फिर डिफिकल्ट भी रखे। अब डेढ़ घंटा होने चला, साढ़े ग्यारह बज गए हैं। आपके लिए ये सेशन इधर मैंने खत्म किया। अब आपका हक बनता है, आपका राइट बनता है कि सर लाइक करके जाइएगा, शेयर करके जाइएगा और कमेंट जरूर करके जाइएगा कि आपका कितना स्कोर रहा, ठीक है। अब सॉरी बोलने का जरूरी ये नहीं है कि अब आपको सॉरी बोलने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, ठीक है। यही मेन चीज़ आपको सिखाई जाती है। तो यही कहता हूँ, जिंदगी सीखने के लिए बनी है, सीखते चलो, ठीक है। तो यही था। तो गाइस आज का अपना सेशन इतना ही रखते हैं। तो मिलते हैं कल अपने नए लेक्चर साथ। आप मुझे कमेंट सेक्शन लिख के बता देना कि आपको next marathon class, next MCQ किसके ऊपर चाहिए। तो कल रात को 10 बजे उसके ऊपर आपको MCQ मिल जाएंगे, लेकिन उससे पहले पहले आप लिख देना, क्योंकि मुझे वो सुबह सुबह उसके ऊपर, अ, आपको पीडीएफ बनानी पड़ती है, ठीक है गाइस। तो गाइस आज लेते हैं, तो मिलते हैं कल अपने नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए आप सबसे अलविदा।